कि ये लडाई जो आप लड रहे हैं या हमारी लडाई जो है ये लडाई लड़नी तो चाहिए उन 10,000 सिक्षकों प्रोफेसरों को जिनके उपर ये जम्मेदारी है कि आप सिक्षा देंगे, क्लास में क्या पढ़ाएंगे, कौन पढ़ाएगा, क्या नहीं पढ़ाएगा, वो सब कुछ तो तय हो रहा है कहीं और, तो आप प्रोफेसर भी किस बात के और कितने दिल तक बचे रहेंगे, कि आपके ऊपर निर्धारित कोई और कर रहा है कि आपको क्या पढ़ाना है क्या नहीं पढ़ाना है, लेकिन जो काम वो प्रोफेसर उतनी कादात में नहीं कर पा जितना उन्हें करना चाहिए और वो विद्यार थी जो सीधे इसके शिकार सबसे पहले होगे मैं तो अभी भी एड हॉक तीचर हूँ नंदिता मैं हम लोग के समय दूटा प्रेजिडेंट हुआ करती थी और एड हॉक कहीं लडने के लिए आगे नहीं आता था बहुत कम कोड़ी अपनी हिम्मत पर चलाए जो ये सोच के आता है कि नोकरी चली भी जा तो भी कोई बात नहीं वो लड़ता था लेकिन नंदिता जी के मंच पर इन्हों ने हम लोगों को धक्का दे करके चड़ाया कि अपनी बात खुद बोलो अपनी लड़ाई खुद लड़ो और आज लड़ते लड़ते यहां तक पहुच गए कि हम कहीं भी खड़े और करके बिना डरे अपनी लड़ाई के लिए आवाज उठा रहे रहें इसके लिए इन जैसे लोगों का होना कितना जरूरी है और मैं इनके सामने इसलिए बात कह रहा हूँ कि जिस ट्रेड यूनियन डूटा ने तमाम लड़ाईयां लड़ी और जीती थी उनमें एक लड़ाई वो फाई यूपी भी थे और वो यही दोर था यही एक सड़क पर बारिश का समय और मुझे याद आ रहा है मैंने वो किस्ता लिखा भी एक जगह कि सारे स्टुडेंट्स टीचर मिल करके फाई यूपी के खिलाफ खड़े थे और बारिश के समय जब सारे लोग तितर बितर होने लगे तो गिरे हुए बेरिकिटिंग में खड़े होकर के नलीदा जी नting नजस्वगाई थी कि हम देखेंगे लाजम है कि हम भी देखेंगे उस तरह से वो लडाईयां लड़ी गई हैं और जीती गई हैं कई लडाईयां हम जीते कई लडाईयां हम नहीं भी जीत पाए उनमें से एक लड़ाई जैसे मैं खुद उसी में पीड़ेत हूँ अब ये बताईए 12 साल मुझे एड होग प्रोफेसर बन के हो गया 12 साल हो गया अगर आज मैं पहले दिन प्रोफेसर रहता तो मैं तो प्रोफेसर बन चुका होता असिस्टेंट असोसियेट और प्रोफेसर तो वो अब हमारा मुका नहीं है हम किस बात के लिए लोड़ रहे हैं कि हम एड होग प्रोफेसर बने रहे हमारी लड़ाई इसमय चल रही है कोई नब बर्माने नोकरी देने के तवार न कोई अब्जोप्शन करने को तवार ने इंटर्वी तवार और उस बीच में नई सिख्षा नीति लागू की गई 40% पाटिकरम आउनलाइन पढ़ाया जाएगा जब 40% आउनलाइन पाटिकरम पढ़ाया जाएगा तो 40% टीचर का का काम होगा तो जो हम मांगते थे कि हमें पर्मानेन्ट करो अभी करो अरजेंट करो सब को पर्मानेन्ट करो अब हम लड़ाई लड़ते हैं कि कोई अद्धोप बाहर ने चला जाए क्योंकि नई सिख्षा नीति लागू हो गई अब आप जो मांगते थे यानि आपकी लड़ाई और बहतर को मांगने के थी और पीछे जो है वही लड़ाई जो था उसी को बचाने की लड़ाई बन गई बच्चा नया कपड़ा मांग रहा था कि हमारा कपड़ा थड़ गया है हमें नया कपड़ा दे दो उसकी चपल भी छीन ली अब उकारा पुराना उला चपली वापस देड़ो नई सिक्षा नीत में अब लड़ाई ये हो रही कि जो था उसे रहने दो जबकि लड़ाई ये होनी थी कि सिक्षा पर जो खर्चा हो बजट का दसवा हिस्सा हो ये लड़ाई थी कि दसवा हिस्सा बजट का सिच्छा पर खर्च होना चाहिए अगर आप सिच्छा पर बजट में खर्च करेंगे तो कोविड में थाली कौन बजाएगा ताली कौन बजाएगा और विश्विद्याले आदर्ष विश्विद्याले कैसे होने चाहिए आदर्ष विश्विद्याले काशेंदो विश्विद्याले जैसा होना चाहिए पोलेटिकल साइंस का प्रोफेसर चोराहे पर बैट करके कहे देखो गोबर से उपला बना करके भी रोजगार पाया जा सकता है इसके लिए विश्वध्याले बनाया गया है ये जो विश्वध्यालेों की गती बनाने की कोशिच की जा रही है उसका एक जरिया है नई सिच्छा नहीं थी आप तार्किक धंग से सोचिये मत आपके सोचने समझने की छंदा को खत्म कर देने का नाम है नहीं सिच्छा नहीं थी NEP अब New Education Policy कोई कहता है तब तक कोई राष्टवादी कहता है नहीं राष्टरी सिच्छा नहीं थी है तो हम कहते है NEP का मतलब New Education Policy नहीं है नहीं एजुकेशन पॉलिसी है यानि अब किसी को सिच्छाई नहीं मिलेगी वो स्किर रणीती बनाई गई है हाथी के दाप दिखाने के कुछ और और खाने के कुछ और कहा क्या जा रहा है common interest test में कि जिन बच्चों के बारहवी में नंबर कम हो जाते थे उन्हें दियू के अच्छे या तमाम Central University के अच्छे college में admission नहीं मिलता था तो बिमारी तो सही पकड़ी आपने के admission तो नहीं मिलता था सही बात है अब उसका इलाज के ढूड़ा कि हमें common interest test देंगे common interest test का syllabus किसका होगा state board का होगा या central board cbsc का होगा सवाल नंबर एक सवाल नंबर दो अगर बारावी तक की पढ़ाई के बाद एक exam देने से तए होगा कि बीए में admission बीएसी में admission मिलेगा की नहीं तो बारावी तक की पढ़ाई खतम बारावी तक की पढ़ाई का कोई हमियत बचेगी सारा focus कि इसमें किया जाएगा कि वह इंट्रेंस test पास कर लिया जाए तो जैसे नीट आया मेडिकल में अगर admission लेना है तो लाखों रुपए की फीज पहले दीजिए कोचिंग की तयारी करिए तब आप मेडिकल में admission लेंगे IIT में admission लेने के लिए कोटा जाएए लाखों रुपए की फीज दीजिए तब आपको IIT में admission मिलेगा फिर भी वो professional courses थे उन professional courses के बाद एक भरोसा तो होता था कि कोई रोजगार मिल सकता है यह अलग बात है कि बीटे को अलेक भी आजकल मुद्रा लोग यह जना में लोल लेकर कि उसको भर नहीं पा रहे है कोई रोजगार कहीं नहीं मिल रहा है बीए करने के लिए लाखों रुपए की फीज दें करके आप कोचिंग करेंगे पहले और उसके बाद आपको admission मिलेगा कि नहीं यह तय हो गया अब आप बताएए बीमारी पकड़ी गई सही और इलाज क्या दिया गया यह सबसे बड़ी चिनावती है दूसरा सवाल अगर common interest test होगा तो कोचिंग का empire तो खड़ा होगा ही होगा तो कोचिंग कहां खुलेगी दिल्ली में खुलेगी लकनव खुलेगी पटना खुलेगी और गाओं गाओं में कोचिंग कहां कोई खुल सकती है क्या computer पर बैठ कर multiple choice question का answer कौन दे सकता है जिनकी पीडियों में लोगों ने हाथ से कलम तक नहीं पकड़ी उनके बच्चों के उंगलिया computer पर जाने पर थर थराती है इसे कहते हैं cultural hegemony वो जो cultural hegemony जिसके पास नहीं है जो पहली बार अपने बच्चों को दो रुपए अगर बचाया दिन भर में तो इसने सोचा कि पहली बार मेरा बेटा या बेटी अगर स्कूल पढ़ने जाएगा तो मुक्ती दिलाएगा हम सबको उन लोगों को आप किस रेस में खड़ा कर रहे हैं गाव में कोई coaching center नहीं खुला होगा कोई वहाँ पढ़ाई नहीं है आज हमारी बिद्याले में पचास लोगों की class में online चली तो 25 से 20 बच्चे आए और जो 20-25 बच्चे class में नहीं आए उनमें 99% बच्चे first generation learner थे सबसे पहले पढ़ाई से दूर कौन होगा वो लोगों का जो हजारों साल से पहले से पढ़ाई से दूर था जिसके लिए लगाई लड़ी थी सावित्री बच्चे फूले फातिमा शेक ने जिसके लिए जोतिवा फूले ने जब उनके पिता ने उनसे कहा कि ये जो तुम काम कर रहे हो ये ब्रामन लोग जा करके भढ़काए आज तो बोल दो तो भई लगता है कि एंटी नेशनल हो जाओगे लेकिन वो ने कहा कि धर्म के विरोध में काम है वो भी तो महान राश्ट था आर्या वरते जंबू दूपे भारत खंडे वहाँ पर क्या था कि सिक्षा देना सूत्रों और महिलाओं को सिक्षा देना धर्म के विरोध में और तब पिता ने कहा कि तुम या तो अपने स्कूल चुनो या अपना घर चुनो जोतिवा फूले सावितिवाई फूले ने कहा कि हमें स्कूल चुनते हैं, आपका घर छोड़ देंगे और घर छोड़ करके उन्होंने स्कूलों का सिरिज खड़ई की थी मैला फेका लोगों ने पत्तर फेका अपने इतिहास को खोजने के लिए कई बार पीछे इसे लोटना पड़ता है कि इतने संघर्ष के बाद जो हासिल हुआ था वो हमारी आखों के सामने छीना जा रहा है अगर हम नहीं बचा पाए तो हम आने वाली पीडियों को जवाब नहीं दे पाएंगे हम सब पब्लिक फंडेड एजूकेशन सिस्टम की देन है तीन सो रुपए सालाना फीस अगर अलहाबाद वुष्ट जयाले के नहीं होती तो मैं आज यहां नहीं होता यह हकीकत है पांच हजार रुपए में हमने पांच साल पीडि करके अपने फीस सम्मित की है आज आप पांच लाख रुपए दीजिए तो सालाना आपके फीस बनाई जारी तो कि खड़ा सामने आपके उदारड अशोका गलगोटिया लवली प्रोफेशनल इंवस्टी में एक बार पता करके देखिए कि कितने दलिक पिछड़े कामगार लोगों के मैनत कश लोगों के बच्चे वहां पढ़ाई करते हैं उनका सेलिबस कौन सा बना हुआ है वो लवली प्रोफेशनल इंवस्टी में कितना रिजर्वेशन लागू है और वो आइडिया फिंडिया की बात करते हैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास वही वाली बात है 80-20 का नारा देकर चुनाओ जीतेंगे और जीत रहे हैं वो तो उन्हें पता है कि इस जनता को सिख्चा की जरुवत नहीं है इन्हें एक सिनेमा, एक फिल्म दिखा दो ये सिनेमा हाल में बैटकर दंगाई बन सकते हैं हम वहाँ खड़े हैं इसलिए हम सिख्चा बचाने की लड़ाई लड़ एक बात करें एक सिनेमा पर दंगाई हो रहा है इस देश में और कोन लोग तयार किये जा रहे हैं आपको जवर दिखाया जा रहा है अरे हम भी कहते हैं कस्वीर फाइल बना रहे हो तो ज़रा एक एक एजूकेशन फाइल बना दो और दिखाओ कि एक लब का अंगूठा क्यों काटा गया था शंबू को क्यों मारा गया था छोदी बार फूले पर पतर क्यों मारा गया था हिम्मत है तो दिखाओ वो इसी भारत की कहानी है आज इस देश में सब कुछ नफरत इसलिए फैलाने में काम्याब है क्योंकि ये तालीमी इदारे बरबाद हो रहे हैं तो नई सिख्षा नीती को वापस कराने की लड़ाई हमारे आने वाली पीडियों को बचाने की लड़ाई है यही बात मैं कहके जा रहा हूँ क्योंकि इन पर्चों में और बाकी वक्ताओं ने क्लाज बाई क्लाज और कहने को तो हमने भी कहा है हमने एक एक पन्ना हमने कहा है कि उन लोगों को बिढ़ाओ हमारे सामने हम बैठा के बता देंगे कि कहां कहां ये वो नीती है जो आपके बच्चों का भविश बर्बाद कर रही लेकिन भाई बर्बाद करेगा तभी तो नाली के गरस से चाहे भी बनेगी बादल आ गए तो रडार काम नहीं करेगा और पढ़ाई लिखाई उनकी देखिए टेली प्रॉम्टर बंद हो गया तो अपना वाग की पूरा नहीं कर पाए और आज वो आने वाली पीडियों की सिक्षा नीती बना रहे है वाग की पूरा नहीं पाए टेली प्रॉम्टर बंद हो गया तो आज आपको ये बात समझ में नहीं आ रही कि आप अपने सियासी कुरसी के लिए पूरी सच्छा को बेच रहें नहीं थी हातों में किसान समझ गए और किसानों ने लड़ाई लड़ी उन तीन कृषक कानोनों में कहीं साफ लिखा थोड़े ही था कि अब खेती किसानी बिकेगी अंबानी अडानी खरीदेंगे कहीं सीधे नहीं लिखा था लेकिन किसान समझ गए कि ये पॉलसी अंतता हमारी फसलों और नसलों को उन अंबानी अडानी के हाथों बेच देगी कोवीड काल में 12 करून नोकरियां चली गई और 256 गुना मुनाफ़ा बढ़ गया अंबानी का अडानी का तो एक तरफ देश बरबाद हो रहा है तरफ कौन उसका मुनाफ़ा कमा रहा है ये नई सिक्षान नहीं थी इसमें साफ भले नहीं लिका है लेकिन आने वाले वक्त मे ये विश्वध्याले जो पब्लिक फंडेट राजी की जिम्मेदारी क्या होती थी कि किसी की जेट में पैसा है या नहीं किसी की जाती कौन सी है धर्म कौन सा है शेत्र कौन सा है भाशा कौन सी है इससे ये तैना हो जाए कि उसको तालीम मिलेगी या नहीं मिलेगी ये करने देंगे इंडिया को और लड़ने देंगे उस जगह पर हम खड़े इसलिए आखरी बात ये कह करके आप से विदा ले रहा हूं कि हमें नहीं पता कि हम यह लड़ाई जीतेंगे या हारेंगे मगर लडाईयों का इतिहास केवल जीत हार से नहीं ते होता इस बात से भी ते होता है कि जिस दोर में लडाई लड़ी जानी थी पूरी शिद्दत से वो लड़ाई लड़ी गई कि नहीं लड़ी गई हम उस शिद्दत से लड़ने के हक में हैं और इस लड़ाई को बुलंद क कीजिए लड़ाइंगे जीतेंगे इंकलाब जंदाबाद जै भीम जै मंडल जै संविदान